Brought you by Candid.
Candid dusting powder redness, irritation, sweat rash और फंगल इन्फेक्शन जैसे चार स्किन प्रॉब्लम्स का एक एक्सपर्ट सोल्यूशन। अब रहो अनस्टॉपेबल Candid Dusting Powder के साथ, डॉक्टर्स का सुझाया नंबर वन ब्रांड।
तो एक सवाल जो आपको भी पता है, बहुत रिपीटेडली पूछा गया, जो हमारे सहयोगी संपादक कहाँ, संदीप जी कहाँ गए? संदीप जी के बालक ने भी कहा है, उनका बच्चा है छोटा, कि वो ज़रूर पूछेगा, और वो है आपकी जो सबसे मशहूर टीवी सीरीज़ कह लें, सीरियल कह लें, tarak mehta Ka Ooltah Chashmah से जुड़ा हुआ।
जी।
क्या हुआ?
देखिए, आज तक तो मैंने ये कभी बताया नहीं था क्या हुआ, लेकिन इशारों इशारों में तो कहा था। बात आत्मसम्मान की थी और इसलिए फिर छोड़ दिया। आप घटना जानना चाह रहे हैं कि घटना क्या थी?
जी, और बहुत विस्तार से, हम भी और हमारे करोड़ों दर्शक भी।
चलिए, आज तक मैंने नहीं कहा और ये वादा तोड़ना होगा क्योंकि मैंने मुंबई में हमारे एक पत्रकार है, उनसे कहा था कि जब भी बात करूंगा तो आपसे सबसे पहले कर लूँगा। वो प्रिंट में है, लेकिन आज चूंकि हम यहाँ ये चल जाएगा, <laughs> वादा बना रहेगा।
ये प्रिंट नहीं है तो वादा बना रहेगा। हाँ? अश्वत्थामा हतो हता,
जी, हुआ ये था कि एक सब टीवी पे एक दूसरा शो आया था, गुड नाइट इंडिया।
कब की बात है ये?
ये डेढ़ साल पहले की बात है।
हम्म, हम्म,
मेरा शो नहीं था, एक शो आता था रात को दस, साढ़े दस, ग्यारह बजे, जिसमें स्टैंड अप कॉमेडियंस आते थे और कलाकार आते थे। तो उस शो में उन्होंने मुझे बतौर सेलिब्रिटी गेस्ट बुलाया एक एपिसोड के लिए, जहाँ मुझे मेरे कवि sailesh lodha, मैं गया, जाता ही क्यों ना जाता, क्योंकि कवि sailesh lodha तो उन्नीस सौ अस्सी से कविताएं कर रहा है और जो, जो कुछ हूँ मैं आज हिंदी कविता की वजह से हूँ।
हम्म।
तो मैं गया और उसमें कोई दिक्कत भी नहीं थी, मेरे जाने पे कोई रोक टोक थी भी नहीं, होनी भी नहीं चाहिए, और न मैं किसी ऐसे प्रतिबंध में था कि मैं नहीं जा सकता।
कोई ऐसा करार भी नहीं था।
नहीं नहीं, कोई नहीं। और वो क्यों, आप, आप sailesh lodha बन के तो कहीं भी जा सकते हो ना। और उसी प्लेटफॉर्म पे, जिस प्लेटफॉर्म पे हमारा शो आता था, उसी में दस बजे आता था।
हम्म।
मैं शूट करके आ गया, गया, और वो प्रोड्यूसर उस शो के वो थे जिनके साथ पहले मैं कॉमेडी सर्कस कर चुका था।
क्या नाम है?
ऑप्टिमिस्टिक्स जो प्रोडक्शन हाउस है उनका, उसका था। तो एक संबंध भी थे और निश्चित तौर पे कविता है, मैंने वहाँ जाके कविता भी पढ़ी जो बड़ी मशहूर है, इन दोनों मेरी कविता हुई, मैं बच्चे ढूंढ रहा हूँ, वो कविता मैंने उस दिन वहाँ पढ़ी।
सुना दीजिए।
वो लंबी कविता है, और, और भी कुछ सुना दूंगा, दूसरा कुछ कुछ तो वो, वो ज़रूर सुना दूंगा, तो अच्छी कविता है वो, तो ऐसा लोग कहते हैं।
हम्म।
तो <laughs> मैंने वहाँ जाके कविता पढ़ी और शो हो गया। अब उनका फ़ोन आया जिस दिन वो शायद टेलीकास्ट होने वाला होगा उसके एक दिन पहले, और आप कैसे गए वहाँ पे?
उनका मतलब किनका?
प्रोड्यूसर शो के जी, मतलब Tarak Mehta Ka Ooltah Chashmah के प्रोड्यूसर, उन्होंने आप बतौर प्रोड्यूसर बात की थी ना,
आप Asit Modi का नाम नहीं लेते हैं सार्वजनिक रूप से? अब Asit Modi.
अरे मुझे अपने दर्शकों को स्पष्ट करना होता है। Asit Modi की बात कर रहे हैं आप?
हाँ हाँ वो जो प्रोड्यूसर है उनका फ़ोन आया।
अच्छा ठीक। Oh I love this about you.
तो <laughs>
Modi ji भी कई लोगों का नाम नहीं लेते हैं, kumar vishwas भाई आते हैं वो भी कई लोगों का नाम नहीं लेते।
अच्छा कुमार भी नहीं लेता?
हाँ?
मुझे नहीं, कुमार भी नहीं नाम लेता? अच्छा मुझे नहीं पता था इसलिए। तो
और आप तीनों ही कवि हैं।
<laughs> चलिए, तो उन प्रोड्यूसर का फ़ोन आया मेरे पास उनका कि आप कैसे चले गए और इधर उधर कैसे चले गए, मतलब भाई मैं कवि हूँ और एक शो के अंदर मैं एज ए बतौर सेलिब्रिटी गेस्ट गया हूँ, कोई रोल करने तो गया नहीं हूँ। आधे घंटे का एक एपिसोड है जिसमें मैं सेलिब्रिटी गेस्ट हूँ, जिसमें मैं sailesh lodha हूँ। और उन्होंने बड़ी असभ्य भाषा में बात की जो मुझसे बर्दाश्त नहीं हुई।
ऐसा पहली बार हुआ जब Asit Modi ने इस तरह की भाषा का इस्तेमाल किया?
एक बार और भिड़ंत हो चुकी थी हमारी सेट पे, जब उन्होंने कहा यहाँ सब काम करने वाले मेरे नौकर हैं, इस तरह की एक लैंग्वेज उन्होंने बोली थी।
तब क्या हुआ था?
तब भी भिड़ंत हो चुकी थी कुछ समय पहले। तो तब भी ऐतराज़ मैंने जब मेरी मेरी दो पंक्तियाँ भी, मैंने कहा कि हर बात पे मेरी हामी नहीं है और जुल्म के आगे सलामी नहीं है, और भूल गया मेरी खुददारी का इम्तहान लेने वाला, मेरी रगों में खून है गुलामी नहीं है।
क्या बात है।
तो उन्होंने जिस भाषा में बात की वो मुझसे स्वीकार्य नहीं थी मेरे लिए, क्योंकि हम सब काम कर रहे हैं और सबने मिलके किसी चीज़ का निर्माण किया है, और आप इस भाषा में तो बात कर ही नहीं सकते। पहले तो आप प्रतिबंध इस तरह के नहीं लगा सकते। तो मैंने कहा भाई मुझसे, मैं ये चीज़ तो बर्दाश्त ही नहीं कर पाऊँगा। तो then I mailed it कि मैं इमीडिएट, सत्रह फरवरी की बात है,
दो हज़ार
बाईस,
बाईस जी,
और सत्रह फरवरी 2022 की बात है, मैंने मेल कर दिया कि मैं I am not working any more. लेकिन मैं जाता रहा सेट पे, क्योंकि वो बुलाते रहे। मैं इसलिए जाता रहा कि हमें भी पता है कि कोई लंबा शो चल रहा है तो आपकी स्टोरीज़ है या रोल है वो ख़त्म हो जाए जब तक आपको जाना है।
हम्म।
तो मैं जाता रहा।
हम्म।
लेकिन उन्होंने फिर आर्म ट्विस्टिंग के लिए ये हुआ कि हमारे इंडस्ट्री में एक नियम है कि पैसे आप नब्बे दिन बाद क्लेम कर सकते हैं। ये एक बड़ा अजीब नियम है, लोगों को पता चलना चाहिए।
शूट के
अगर एक जनवरी पे किसी ने काम किया है तो एक फरवरी, एक मार्च, एक अप्रैल तक उसका पैसा नहीं मिलेगा, एक अप्रैल के बाद मिलेगा।
हम्म।
वो नियम है, ठीक है, हर जगह के अपने नियम होते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म।
और पर डे पे हम लोग काम करते हैं।
हम्म।
तो ये फरवरी की बात है, मैं जाता रहा क्योंकि मैंने कहा पूरा कर लेंगे अपना काम और नया ढूंढ लेंगे, क्योंकि मैं कह चुका हूँ कि मैं नहीं आऊँगा। और लेकिन हुआ ये कि फरवरी में उन्होंने नवंबर माह का जो मेरा पैसा ड्यू था, दिसंबर जनवरी फरवरी, रोक लिया आर्म ट्विस्ट करने के लिए कि आप आओ हमारे दफ्तर में साइन करो हमारे पेपर्स पे, तब हम पैसा देंगे।
हम्म।
मैंने कहा पेपर्स भेज दो, वो उन्होंने नहीं भेजे। फिर मार्च में भी रोक लिया लगातार। तो फिर मैं लगातार काम कर रहा हूँ और आप जानबूझ के पैसा नहीं दे रहे हो सिर्फ आर्म ट्विस्ट करने के लिए। और चूंकि आपकी भाषा मुझे स्वीकार्य नहीं थी, मैं तो छोड़ ही चुका था। फिर मैंने अल्टीमेटली एक मेल किया पाँच अप्रैल को कि if you do not release this I will not come from tomorrow. अभी तक तो मैं आ रहा था गुड जेस्चर में। फिर मैंने छः अप्रैल से जाना बंद कर दिया।
किसी ने बीच बचाव की कोशिश की?
नहीं, उसमें बीच बचाव क्या होता? ये तो बहुत सिंपल था ना, आर्म ट्विस्टिंग आप मेरी कर रहे हो और आप क्यों कर रहे हो ऐसा? या तो आप आप ये एक तरफ तो हम ये कहते हैं कि भाई इस पेपर में साइन करो तो हम आपको पैसा देंगे, तो फिर आप काम ही ना करने दो ना कि भाई जब तक पेपर में साइन नहीं होता आप काम ही नहीं कर सकते, या तो ऐसा करो। That would have been a better thing. और सबसे बड़ी चीज, पैसा इसमें कोई मुद्दा ही नहीं था ना, ये तो उन्होंने आर्म ट्विस्टिंग के लिए रोका,
हम्म।
तब फिर बात अलग हुई। मेरा मुद्दा तो वो भाषा, वो व्यवहार और वो फ्यूडलिस्टिक अप्रोच।
माननीय न्यायालय ने अपने फैसले में क्या कहा इस विषय पे?
भाई एनसीएलटी में हम, मैं गया और पैसा लेने के लिए क्यों जाना पड़ा मुझे, क्योंकि उन्होंने पैसा लेने के लिए भी क्या कहा, हमारे यहाँ एक एग्रीमेंट है, आप फुल एंड फाइनल एग्रीमेंट, उस पर साइन करो तो पैसा देंगे। अब उस वो मुझे स्वीकार्य नहीं था।
ऐसा क्या था उसमें?
हाँ, सबसे पहली बात तो तलाक के बाद तो मैरिज सर्टिफिकेट पे साइन नहीं होता है ना,
हम्म।
पहली चीज़ तो ये है। दूसरी चीज़, आप कहीं से कहीं काम छोड़ रहे हैं तो मैं ये साइन करके दूं, ये लिख के दूं कि मैं सोशल मीडिया पे भी जाऊंगा तो आपसे पूछ के जाऊंगा, मैं मीडिया, हाँ मैं मीडिया से बात नहीं करूंगा, मैं ये नहीं करूंगा, मैं नहीं किसी किसी विषय पे बात नहीं करूंगा।
छोड़ने के बाद मीडिया से किस पे बात नहीं करूंगा कि आपने tarak mehta Ka Ooltah Chashmah क्यों छोड़ा?
मतलब वो मैं आपको बताऊंगा, मेरे उसमें है वो फुल एंड फाइनल एग्रीमेंट जो मेरी आज़ादी रोकता है, जो मेरे संवैधानिक अधिकार रोकता है। मैंने कहा मैं ये दस्तखत नहीं करूंगा, इसलिए मैं एनसीएलटी में गया। और वहां पे कोर्ट ने कहा कि आप सेटलमेंट करके पैसा दीजिए। उन्होंने कोर्ट में पैसा दे दिया, मैंने उनके किसी एग्रीमेंट पे साइन नहीं किया।
एक दशमलव जीरो पाँच करोड़ रुपए।
जी ऐसा ही था।
नहीं, हम तो बड़े गर्व से कह रहे हैं कि हिंदी का कोई कवि अगर अच्छा पारिश्रमिक पा रहा है अपनी मेहनत से, तो ये पूरे हिंदी समाज के लिए गर्व की बात है।
<laughs> जी जी, ईश्वर की कृपा है। जी, ईश्वर की कृपा है।
कब तक हम दरिद्रता के गीत गाते रहे?
नहीं नहीं, कहीं नहीं सर, अब आप वो जमाना गया, वो जमाना चला गया जब हम सोचते थे कि बीड़ी पिएगा, चाय के लिए बैठ जाएगा, धोती वाला है।
जी।
आज कभी रेंज रोवर चलाता है, मर्सिडीज चलाता है, ऑडी चलाता है, और कभी
कौन कौन सी कारें हैं आपके पास? बहुत शौक है आपको कारों का।
जी कारों का शौक है। यही तीन तो यही थी। <laughs>